नवरात्री के दिन घर में आने वाले शुब संकेत नवरात्री में मिले ऐसे शुब संकेत तो हो जाएं खुश नवरात्री के किसी भी दिन मिल जाएं ये संकेत तो समझे सफल हो गई आपकी पूजा ये शुब संकेट बताते हैं नवदुर्गा की आप पर है विशेश क्रिपा नवरात्री पर मिले ये संकेट तो समझे खुलने वाली है किस्मत नमस्कार मित्रों कमेंट में जरूर लिखिये जै मातादी नवरात्री के पहले दिन घटस्थापना की जाती है और फिर नौ दिनों तक पूजा मंत्र जाप आदी किये जाते हैं मादुर्गा यदी प्रसन्न हो जाएं तो जीवन को खुशियों से भर देती हैं पुरानों के अनुसार कुछ ऐसे संकेत हैं जिससे पता चलता है कि नवदुर्गा के साथ साथ समस्त ब्रहमांड की शक्तियां भी आप पर महरबान हैं शास्त्रों के अनुसार नवरात्र में कंजत पूजन का विशेश महत्व है दो साल की कन्या से लेकर नौ वर्ष तक की कन्या को मा का स्वरूप माना जाता है हिंदु धर्म में नवरात्री पर्व पर लगभग हर घर में कलश स्थापना की जाती है देवी को प्रसन करने का यह सबसे अच्छा समय माना जाता है इस समय की गई आराधना का फल बहुत जल्द प्राप्थ होता है लेकिन यदि आप नवदुर्गा में किसी खास मनोकामना के लिए घर में कलश स्थापना वजवारे पूजन करते हैं किन्तु आपकी पूजा कितनी सफल हुई कितनी नहीं इस बात की जानकारी आपको कैसे मिल देगी तो आपको बता दें कि नवरात्री के दौरान देवी चैतन्य होती हैं वहीं इन दिनों की गई सच्ची भक्ती से माता तुरंत परिणाम दिखा देती हैं यदि आपकी भक्ती से माता प्रसन्न होती हैं तो इन नौ दिनों के दौरान आपको कुछ ऐसे विशेश संक आईए जानते हैं वो विशेश संकेत। इसके संकेत हमें कई तरीकों से मिलते हैं। नवरात्री के दौरान या इसके बाद मिलें तो समझ लें कि आप पर माता की जमकर कृपा होने वाली है। यह संकेत मिलना माता की पूजा का फल मिलने का इशारा है। नवरात्री के दिनमा दुर्गा की पूजा अर्चना करने का सबसे उत्तम दिन माना गया है। नवरात्री के अफसर पर सभी भक्त मातारानी को प्रसंद करने की हर संभव कोशिश करते हैं। बहुत से लोग ऐसे हैं जो तरहत्रह के उपाय अपना कर माता दुर्गा का आशिर प्रसंद करते हैं परन्तु शायद ही आपको इस बात का पता होगा कि नवरात्री में ऐसे कुछ शुब संकेत होते हैं जो अगर आपको मिले तो यहाँ आपके जीवन में बड़ा बदलाव ला सकते हैं। शास्त्रों के अनुसार आज हम आपको नवरात्री पर मिलने वाले कुछ शुब संकेतों के बारे में जानकारी देने वाले हैं। पहला संकेत है नारियल और शंक दिखाई देना। अगर आप नवरात्री के पवित्र दिनों में अपने सपने में नारियल या फिर शंक, फूल देखते हैं तो यह शुब संकेत माने गए हैं। इसका मतलब होता है कि माता रानी आपकी पूजा अर्चना से अत्यंत प्रसन्न है और इनकी कृपा से बहुत ही जल्द आपको कोई शुब सूचना मिल सकती है। स्वपन शास्त्र के अनुसार अगर आप अपने सपने में सफेद या सुनहरे रंग का सांप देखते हैं तो यह बहुत ही शुब माना गया है। कन्या के हाथों से सिक्का मिलना। इस तरह के सपने आपको आते हैं तो समझ लीजिए कि आपके जीवन के सभी संकट मातारानी दूर करेंगी और आपके जीवन में धन की कमी नहीं होगी। श्रिंगार करते हुए महिला को देखना अगर आप नवरातरी के दिनों में अपने स्वपन में श्रिंगार करती हुई महिला को देखते हैं तो यह बहुत ही शुब माना जाता है। महिलाओं को देवी मा का अंश ही माना गया है। इसका मतलब होता है कि आपने साक्षात देवी मा के दर्शन कर लिये हैं और शीघर ही आपके जीवन के सभी कष्ट दूर होंगे और आप अपने जीवन में लगातार उन्नती की तरफ आगे बढ़ेंगे। गाय का दिखाई देना घर से निकलते समय गाय का दिखना बहुत शुब माना जाता है। अगर नवरातरी के दिनों में आपको घर या मंदिर से निकलते समय गाय दिखाई दे और खासकर सफेद गाय दिखे तो समझ जाएं कि आपकी हर मनोकामना जल्द ही पूरी होने वाली अगर आप अपने सपने में नवरात्री के दिनों में सफेद रंग की गाय देखते हैं, तो यह अत्यंत शुब होता है, इसका अर्थ होता है कि आप अपने करियर में लगातार उन्नती हासिल करेंगे, पारिवारिक सुख सम्रधी की प्राप्ती होगी, इस तरह के सपने सकारा अत्मक उर्जा प्रदान करने वाले माने गए हैं, गन्ना देखना, अगर आपको नवरात्री के दिनों में सपने में गन्ना या फिर गन्ने का खेट दिखाई देता है, तो यह शुब संकेतों में माना गया है, इसका अर्थ होता है कि आपके घर में बरकत होगी, आपको अ शुब होता है, अक्सर उल्लू की आवाज को मनहूसियत से जोड कर देखा जाता है, लेकिन हर बार ऐसा नहीं होता, देखना होगा कि आखिर उल्लू की आवाज किस बात का संकेत देती है, हालांकि यह धारना जनशृती पर आधारित है, ऐसी किसी बात में विज्ञान वर में बोले तो आर्थिक हानी का संकेत है, मान्यता अनुसार यदि उल्लू की आवाज रात्री के प्रथम प्रहर, द्वितिय और चतुर्थ प्रहर में सुनाई दे तो इच्छा के पूल्न होने के संकेत है, इससे अर्थ लाभ, व्यापार में लाभ और राजदर्बार आ मान्यता अनुसार एक ही दिशा में उल्लू का बार-बार आवाज देना, उसका दिखना ज्यादा कल्यानकारी नहीं है, यह संकट की सुचना है या इसे आपकी सेहत खराब होने की सुचना भी माना जा सकता है, मान्यता अनुसार अगर रात में आप यात्रा के लिए निकल रहे हैं और उल्लू प्रसन्ता पूर्वक मध्यम स्वर में बोले तो यह शुब संकेत है, यदि किसी को दरवाजे के पास उल्लू तीन दिन तक रोता है, तो उसे चोरी, डकैती या अन्य किसी रूप में आर्थिक शती होने की संभावना बढ़ जाती है, अगर उल्लू कि इसी घर की छत पर आकर बैठ कर आवाज करता है, तो इसे किसी की मृत्यू की सूचना माना जाता है, कहते हैं कि उल्लू का दाहिनी तरफ देखना या बोलना हमेशा अशुब होता है, लेकिन उल्लू का बाई और देखना शुब रहता है, यदि सुबह के समय पूर्व की द यदि उल्लू किसी रोगी को छूते हुए निकल जाए या उसके उपर से उर्ता हुआ निकल जाए, तो गंभीर रोग ठीक होने के संभावना बढ़ जाती है, अगर आपको घर में कभी भी छिपकली दिख जाए, तो तुरंत मंदिर में या भगवान की मूर्ती के पास ऐसी मान्यता है कि छिपकली की पूजा से धन संबंधी समस्याएं खत्म है और धन प्राप्ती के नए मारगों की प्राप्ती होती है, तो अगर आपको अपने निजी जीवन में ऐसे ही कुछ फायदे चाहिए, तो ये उपाए एक बार अवश्य अपनाएं, रोज मंदिर मे नजर आए चिपकली तो क्या होता है, यदि आपको मंदिर में रोज एक ही चिपकली नजर आए, तो इसका अर्थ होता है कि आपको जल्द ही कोई शुब समाचार प्राप्त होने वाला है, यदि आपको काली चिपकली नजर आती है, तो यह अलक्षमी का संकेत होता है, अलक अगर आपको शुक्रवार के दिन अचानक से घर के मंदिर में जिन्दा छिपकली दिख जाएं, तो इसे शुभ बताया गया है। वहीं अगर मंदिर में मरी हुई छिपकली दिखें, तो यह अशुभ संकेत होता है। यदि आपको सुभा सुभा ही छिपकली नजर आ जाए तो यह उन्नती और लाब होने का संकेत होता है।